जैहिन दोस्तो समाधान में आपका एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है और आज जिस समस्या का हम समाधान लेकर आए हैं वो है कम उम्रग में सफेध होने वाले बालों को सफेध होने से कैसे बचा सकते हैं और ये समस्या जिन्होंने पूछी है उनका नाम है सोनु कुमार तो चलिए इस वीडियो में उनकी इस समस्या का समाधान करते हैं अपनी समस्या के समाधान के लिए हमारे यूट्यूब चैनल समाधान को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में जाकर अपनी समस्या लिखे ताकि जल्दी उस समस्या का समाधान आपको मिल सके दोस्तो बाल सफेध होने की उमर जो होती है वो 35 से 40 साल के बाद होती है लेकिन आज कल देखा जा रहा है कि कई लोगों की 18 से 20 साल के बाद या फिर इससे पहले ही बाल सफेध होने शुरू हो जाते हैं और इनको प्री मैच्योर हेर या फिर प्री मैच्योर ग्रे हेर भी बोलते हैं तो दोस्तो ऐसा होता क्यूं है कि आपके बाल कमसोर हैं कुछ वीक हैं या फिर आपने कभी देखा होगा कि आपके बाल सफेद जरूर हो रहे हैं लेकिन उनकी ग्रोथ भी उसी तरीके से हो रही है जैसे आपके बाकी के बाल बढ़ रहे हैं तो यानि कि आपके बालों की ग्रोथ में कोई दिक्कत नहीं है बस आपके बाल सफेद हो रहे हैं तो अब देखते हैं, बालों का सफेध होने के पीछे कारण क्या होता है? दोस्तों, हमारे द्वचा पे एक सेल होता है, जिसे हम mellow side बोलते हैं, जिससे melon निकलता है, आपने इस शब्त को पहले कई बार सुना होगा, यह वो सेल है, जो कि हमारे स्किन को कितना dark रखना है, या कितना light रखना है, उसके लिए जिम्मेदार होता है, कई लोगों में आपने देखा होगा, कि उनके शेरीब का कुछ हिस्सा जादा सफेध रहता है, और कुछ हिस्सा dark रहता है, उसका कारण कही ना कहीं सीधा इसी से ही होता है क्यों उनके कई सारे मैलेलिन के सेल एक साथ एक जगे पर आ जाते हैं मतलब उनके शरीर के एक हिस्से पर मैलेलिन के सेल जादा होते हैं और एक जगे पर कम होते हैं तो मैलोसाइट करता क्या है ِ Mellow счит, एक enzyme released करता है जिसका नाम होता है Melaline, Mellow site may say malulin release होता है और जितने malulin ज़ादा होगा, उतना आपकी skin dark होगी या फिर उतने आपके कार बाल dark होगी जितने malulin कम होगा उतना आपका skin या आपके बाल सफेद होगे तो Malalin कम करने के लिए तो आपने कई सारे उपाय देखे ही होंगे लेकिन हमें यहाँ पर Malalin कम नहीं करना हमें Malalin बढ़ाना है जो कि थोड़ा मुश्किल हो सकता है क्योंकि आप कुछ उपर से नहीं कर सकते आपको जो भी करना है आपको internal ही करना है और आपको अपनी lifestyle चेंज करके करना है देखा गया है यह जो cell होता है हमारे शेरीर में यह बहुत ही अस्थिर होता है यानि कि बहुत ही unstable होता है हमारे साथ कुछ भी उपर नीचे होता है तो इसके उपर सबसे ज़ादा effect आता है अगर हम बिमार होते हैं अगर हमें कोई लंबे समय तक कोई बिमारी चल रही होती है जैसे कि थाइराइड हो गया अस्तमा हो गया लिवर में infection हो गया जॉन्डेस हो गया तो इस cell पर असर पड़ता है और भी कई कारण होते हैं जिनकी वज़े से हमारे बाल सफेध होना शुरू हो जाते है आपने देखा होगा कुछ परिवारों में बाल सफेध होते ही रहते हैं जिसे हम heredity या फिर jeans बोलते हैं कि आपके father के बाल काफी जल्दी सफेध हो गया उनके बाद उनके बच्चों के फिर उनके बच्चों के देखा गया जाद तर में ये चीज़ आती रहती है बालों को काला करने के लिए हमें vitamin B12 और B5 की जरूरत होती है जैसे कि कई लोग vegetarian होते हैं और वो B12 और B5 उत्स मात्रा पे ले नहीं पाते हैं क्योंकि जाद तर B12 और B5 के जो sources हैं वो non-vegetarian होते हैं जैसे कि मास, मच्छी, अंडा या फिर dairy products जैसे कि दूद, धई, मक्खन या फिर आपको blood pressure की problem होती है आपके अंदर खून कम बनता है तब भी आपके बाल सफेद रहते हैं आपके अंदर growth hormones की कमी है pregnancy के time जादा तर महिलाओं में देखा गया है कि उनको उनके जो बाल होते हैं वो सफेद होना शुरू हो जाते हैं अगर आप जादा tension लेते हो किसी चीज़ की तब भी कई बार देखा गया है कि आपके बाल सफेद होना शुरू हो जाते हैं या फिर आप जादा कॉफी का सेवन करते हो जादा beer पीते हो जादा शराब पीते हो जादा cigarette पीते हो इन सब चीज़ों से भी आपका स्वास्त खराब होता है और आपके बाल सफेद होना शुरू हो जाते हैं अपनी डाइट में डाल देते हो तो आपको वो सब चीज़े सही होने शुरू हो जाती है लेकिन हम आपको कुछ स्टेप्स बताते हैं जो अगर आप रेगुलरली इन सब चीज़ों के साथ फॉलो करते हो तो आपको जरूर धीरे धीरे असर दिखना शुरू हो जाएगा हाँ बालो को बापस काला करना एक बहुत ही मुश्किल काम है जिसके अंदर काफी लंबा टाइम लग सकता है लेकिन लेकिन हम बाकी के बालो को सफेध होने से जरूर रोक सकते हैं तो अब आपको क्या क्या करना है आपको अपने सर को साफ रखना है याने की आपको शैंपू करना है अगर आपके बाल छोटे हैं आप एक लड़के हैं तो आप रोजाना शैंपू करें आप एक नैचुरल शैंपू यूज़ करें अगर आपके बाल लंबे हैं तो आप दो दिन में एक बाई शैंपू करें. मार्केट में बहुत ही सारे chemical shampoo में available है जादतर कोई भी natural नहीं है तो इसी वज़ा से हम आपके लिए एक natural shampoo की वीडियो भी ला चुके हैं जो कि आपको नीचे description box में मिल जाएगा और पहले comment में भी मिल जाएगा इस वीडियो के end में आप जरूर देखिएगा कि आप कैसे घर पे एक natural shampoo बना सकते हैं जो कि आपके लिए हानिकारक बिल्कुल भी नहीं है दूसरा आपको healthy खाना खाना होगा आपको हरी सबजियां पॉस्टिक आहार बाहर का जंग फूर जितना हो सके उतना कम खाओ उतना अच्छा है अगर आप नमक बहुत ज़ादा खाते हो तो आप उसको भी कम करो क्योंकि नमक के ज़ादा खाने से भी melaline पे असर पड़ता है आप कम से कम 8 से 10 गलास पानी रोजाना पियो जिससे आपके अंदर blood circulation और आपकी बाड़ी अंदर से साफ होनी अच्छे से शुरू हो जाए कभी भी cigarette, शराब इन सब चीजों को हाथ ना लगाए कोशिश करें कि जिन चीजों की वज़े से आपको tension होती है या फिर जिन चीजों से आप उन चीजों पे ज़ादा ध्यान ना दे रोजाना दौड लगाए जब आपका शरी रोजाना चलता रहेगा और exercise करता रहेगा तो वो नए cells बनाता रहेगा इसके साथ साथ आप multi-vitamin की tablets खा सकते हैं अगर आप कुछ time के लिए इन दवाईयों का भी सेवन करते हैं जैसे कि आप multi-vitamin tablets ले लीजिए जिसके अंदर आपको iron, zinc, magnesium, copper ये सारी चीज़े मिल जाएं और आप इसको कम से कम 2-3 महीने तक लेते हैं regularly तो आपको काफी ज़ादा फायदा होना शुरू हो जाता है साथ ही साथ अगर आप vegetarian हैं तो आप vitamin B12 और vitamin B5 एक एक capsule हफते में दो बार ले सकते हैं इसको भी आप 2-3 महीने तक लीजिए आपको इससे काफी ज़ादा फायदा होगा ये तो सारी चीज़े होगई जो आपको अंदर से strong करेगी अब हम आपको दो home remedy भी बताते हैं जिससे आप अपने आपको अंदर से सही कर सकते हैं सबसे पहला आपको इसके लिए नारियल का तेल चाहिए और एक निम्बू चाहिए आप 3 चमच नारियल के तेल में एक चमच निम्बू का रस मिलाएं इसको mix करने के बाद आपको हलके हातों से 10-15 मिनट तक अपने सर की मालिश करनी है 10-15 मिनट मालिश करने के बाद आप इसे हमारे बताय हुए नाचुरल शैम्पू से धो सकते हैं ऐसा हफते में दो बार करने से आपको असर दिखना शुरू हो जाता है दूसरा अगर आप रोजान अपने सर पे तेल लगाते हैं तो इस तेल की बजाए देशी गी से अपने सर की मालिश करना शुरू करें मालिश करने के अप कुछ देर बाद आप उसको हमारे बताय हुए शैम्पू से धो सकते हैं दोस्तो इन सब चीजों में आपको थोड़ा सा समय जरूर लगेगा लेकिन हाँ इससे आपके बाकी के बाल जो अभी काले हैं वो सफेध होना रुख जाएंगे और जाते जाते मैं आपको एक टिप और देना चाहता हूँ कि आप बापस अपने बालों को काला करने के लिए हेर कलर मत यूज़ कीजिएगा उसकी जगा आप महंदी यूज़ कीजिएगा क्योंकि महंदी उन कैमिकल प्रोड़क्ट से काफी जादा अच्छी होती है और वो आपके बालों को नुकसान नहीं पहुचाती तो दोस्तो आज के लिए इतना ही हमारा आज का सवाल जिनोंने पूछा था उनका नाम है सोनू कुमार अगर आपको भी कुछ समस्या का समाधान चाहिए तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाके हमें कमेंट कर सकते हैं हम कोशिश करेंगे जल से जल उस पे एक वीडियो लाने की जैहन दोस्तों